Shivam Dube T twenty विश्व कप में क्या कर रहा है? वो धोनी के टीम से है, इसीलिए उन्हें टी ट्वेंटी विश्व कप में शामिल कर लिया गया है। Ipl 2024 में 11 मैच खेले हैं Shivam Dube ने और रन बनाए हैं 360। वहीं पे अगर आप RIYAN PARAG का रन देखेंगे तो उन्होंने 400 से ज़्यादा रन बनाए हैं इस आईपीएल में। अगर आपको आईपीएल की प्रदर्शन की बॉल बूते पर खिलाड़ी को चुनना था तो Riyan Parag बेटर ऑप्शन था। अगर आप बीते मैचों को देखेंगे, चेन्नई सुपर किंग्स के लिए जब Shivam Dube खेल रहे थे तो उन्होंने अपना खाता भी नहीं खोल पाया और आउट हो गए। अगर Shivam Dube की जगह RIYAN PARAG होता तो मैच का हालात कुछ अलग ही होता। हालांकि ये बात अलग है कि चेन्नई सुपर किंग्स वो मैच जीत गए। अगर Shivam Dube की जगह RIYAN PARAG होता तो राजस्थान रॉयल्स को इस मुश्किल की स्थिति में निश्चित तौर पर निकाल के लाते, और ऐसा उन्होंने इस आईपीएल में कई बार करके दिखाया है। भारतीय टीम को ऐसा एक खिलाड़ी चाहिए जो मुश्किल परिस्थितियों में शानदार बल्लेबाजी करे, जो एबिलिटी RIYAN PARAG में है। मुझे लगता है कि Shivam Dube से RIYAN PARAG बेटर ऑप्शन था। हालांकि आप अगर गौर से देखेंगे तो रिंकू सिंह और RIYAN PARAG दोनों के ही टी ट्वेंटी विश्व कप में जगह बनते थे। अगर आप 2024 की Shivam Dube की बारी देखेंगे तो ऐसा कोई बड़ा बारी नहीं है जिस बारी की वजह से चेन्नई सुपर किंग्स को Shivam Dube ने जिताया है। लेकिन RIYAN PARAG ने कई सारी ऐसे बड़े-बड़े पारी खेली है जिसमें राजस्थान रॉयल्स फंसी हुई थी, मुश्किल में थी और वहां से निकालकर अपने टीम को जिताया है। RIYAN PARAG एक बेमिसाल खिलाड़ी है और वो एक ऑलराउंडर भी है, इसीलिए RIYAN PARAG का जगह टी ट्वेंटी विश्व कप में बनता था। अगला आने वाला मैचों में RIYAN PARAG का बल्ला जरूर चमकेगी। भले ही RIYAN PARAG को टी ट्वेंटी विश्व कप में जगह नहीं मिला है, लेकिन मुझे लगता है जल्दी ही आप RIYAN PARAG को ब्लू जर्सी में देखेंगे। हालांकि RIYAN PARAG में तीनों फॉर्मेट खेलने की शैली है, टेस्ट मैच हो या फिर टी ट्वेंटी हो या फिर ओडीआई, हर फॉर्मेट RIYAN PARAG अच्छी तरह से खेल सकते हैं। RIYAN PARAG अपनी टीम असम को सिंगल हैंडेड मैच जिताते जिताते उनकी चरित्र ऐसे बन गई है कि सिंगल हैंडेड ही अपने टीम को जिताने की कोशिश करते हैं और राजस्थान रॉयल्स को ऐसा करके कई बार जिता चुका है। मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय टीम को जल्द से जल्द RIYAN PARAG को मौका देना चाहिए। ऐसा एक बल्लेबाज जो पिछले कुछ समय से छुपा हुआ था, अब निखर के सामने आया, उनको आप मौका दीजिए तो आपके सामने निखर के आएगा। RIYAN PARAG जो काफी सालों से ट्रोलिंग का शिकार हो रहे थे, उन्होंने बड़े स्तर पर, बड़े मंच पर अपना प्रदर्शन दिखाया और अपने आप को साबित किया। ऐसा एक खिलाड़ी को अगर आप मौका नहीं देंगे तो किसको देंगे?
अगर भारतीय टीम को ऐसा एक बल्लेबाज चाहिए जो भारतीय टीम की मुश्किल स्थिति में आकर टीम को निकाले तो Riyan parag को टीम में लीजिए। अगर आप Riyan parag की बल्लेबाजी देखेंगे तो उनकी बल्लेबाजी में स्थिरता दिखाई देती है। Riyan parag मैदान में आते ही अंधाधुन छक्के लगाना शुरू नहीं करते हैं। Riyan parag पहले मैदान में आते हैं, पिच को पढ़ते हैं, देखते हैं कैसा है मैदान। उसके बाद जब समय आता है कि अब लंबा शॉट लगाना है तब Riyan parag लंबा शॉट लगाते हैं। उनके पास एक अद्भुत एबिलिटी है, वो खड़े खड़े छक्का लगा देते हैं और ये एबिलिटी किसी भी बल्लेबाज को खतरनाक बनाते हैं और Riyan parag एक खतरनाक बल्लेबाज है। मैं राजस्थान रॉयल्स को धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने Riyan parag को इतना बैक किया, लेकिन उसका फायदा भी इस समय राजस्थान रॉयल्स को मिलता हुआ। अगर आप 2024 की आईपीएल की बाकी टीमों को देखेंगे, अगर टॉप ऑर्डर बिखर जाते हैं तो बाकी टीम भी बिखर जाता है, लेकिन राजस्थान रॉयल्स की अगर टॉप ऑर्डर बिखर जाते हैं तो संभालने के लिए Riyan parag है और Riyan parag बखूबी संभाल लेते हैं। इस आईपीएल में कई बार ऐसा देखा गया कि टॉप ऑर्डर बल्लेबाज Jos Buttler, Jaiswal, Sanju Samson out हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद Riyan parag अपनी टीम को बखूबी संभाल लेता है, आसानी से वो मैच को जिता देता है। Riyan parag का प्रदर्शन का जो श्रेय है वो संजू सैमसन को मिलना चाहिए, कुमारा संगकारा को भी मिलना चाहिए और राजस्थान रॉयल्स की टीम मैनेजमेंट को भी मिलना चाहिए। Riyan parag की मेहनत रंग ला रही है। 400 से ऊपर रन ऑरेंज कैप की दौर पर बनी हुई है, 31 सिक्सेस, 4 अर्धशतक, और क्या चाहिए आपको एक अनकैप खिलाड़ी से। एक बार तो Riyan parag ने Virat kohli से ऑरेंज कैप छीन भी लिया था। शायद आने वाले मैच में Riyan parag एक बड़ी बारी खेल के ऑरेंज कैप फिर से छीन ले। क्या आपके हिसाब से Riyan parag टी ट्वेंटी विश्व कप में होना चाहिए था? कमेंट करके जरूर बताएगा। क्या आपको लगता है Riyan parag एक अच्छा खिलाड़ी है, एक बेहतरीन खिलाड़ी है, उनको Team India में जगह मिलना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।